कि नमस्कार आदा सस्तेकाल मेरे किसान भाईयों और नीव वीडियो में आप सभी कर स्वावत है आज मैं आपको कुछ नया स्टॉक लेकर आया हूं और काफी सारे टेक्टर आज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में और बहुत अच्छे अच्छे रेट यानि बहुत सस्ते सस् जा रहा हूं यानि अपके तो दो लाग की नीचे की रेंजी की सारे टेक्टर आपको देखनों को मिलंगे इसका रेट यानि लगबग एक लाग पच्छी हिजार से लेकर सबालाग और देड़ और दो के बीच के टेक्टर आज हम दिखाना जा रहे हैं हमारा एडर सुनने जैसे हमारी वीडियों बताते हैं कि अपनी जगहा है कस्वा जहांगिराबाद जिला बुलंचर यूप उतर परतेश में पड़ती है और जहांगिराबाद में भाईपुर दुराया भाईपुर दुराय से अनुप सहर की तरफ एक किलोमेटर आगा आग जो आप चलोगे त है और एक चीज और बताना चाहूंँ है कि हमारे पास जो कॉल करने का समय है और सुबह नौ बजे से साम 6 वेज तक आप किसी भी टैम कॉल कर सकते हैं अब चलते हैं अपने ट्रक्टरों की तरफ ट्रक्टर बहुत सारे हैं और इस दुसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी ट् कि अब यह मेहंद्रा 275 है डियाई 2009 मोडिल है इंजन गेर का बहुत अच्छा है पिछले टैर रवड पिलाएगे बिलकुल न्यू ब्रांड है जैसा हम वीडियों बताते हैं हम इसी तरीके के रेट टैट देते हैं जी रवड पिलाएगे यह तेरे के टैर है न्यू ब्रां नीचे जो पूरा टैक्टर औरिजिनल सिर्फ उपर टैचिंग का काम किया हुआ है बैटी से सेल्पी स्टार्ट मिलेगा जो चुटमुट का काम होगा वो सारी चीज से हम कंपलिट करा के देंगे और रेट की हम इसकी बात करें तो इसकी जो रेट रहना वाली है मात्र एक लाग 45,000 रुपे का हम अपने किसान भाई को देंगे मात्र एक लाग 45,000 रुपे का अब मैं अपने किसान भाईयों को एक चीरा और बताना चाहूंगा असलत पिछली वीडियो में हमारी जैसे 28 तारीक की जो वीडियो अपलोड होई थी उसमें हमने दो जो है ऑफर दिये दिपावली के एक तो टैरों पे था और एक सर्विस वाली लेकिन उनकी देड़ थी आने वाली दस यानि जैसे आज नो तारीक है ना तो कल कुछ जो है हमारा ओफर खताम हो रहा है सर्विस वाला भी और टैर वाला भी लेकिन मैं अपनी किसान भाईयों की नहीं मैं चाहू लेकिन आपको टैरों मा उफर देंगे वह भी आना वाली बीस तारिक दस दिन और देंगे हम आपको यह उफर दीपाली गई मानना आप और यह सिर्फ मैं आपको अपनी खुशी सा और अपने किसान भाईयों की नहीं मैं यह उफर दे रहा हूं तैरों का और सर्विस जो है वह दो हजार रूपए के आप होना वाली है जैसे हम पिछली वीडियो में देते आये मात्रों 2,000 रूपए में हम आपको सर्विस कराके देंगे और टैर पिछले जैसे यह टेर है नहीं है नियू ब्रांड है अब यह टैर मेरे हां आपको पिछले 10,000 रूपए के रवड़ से औरिजिनल है उपर से टचिंग का काम क्या हुआ है आप देख सकते हैं सो पैसे बैटरी से ये भी सेल्फ स्टार्ट ही मिलेगा इंजन गेर लिफ्ट एक दो ओके है बैटरी से सेल्फ स्टार्ट है अब हम इसकी रेट की बात करें तो रेट रहना वाली है इसकी एक लाग प अब आपको अब आयाते फारम ट्रक पैटीस एच्पी का इट्रेक्टर है चैंपियन और इंजन गेर लिफ्ट का बहुत अच्छा है पिछले टेरे के हैं सीएट के लगबख आदे और अगले टेर भी लगबख MRF के हैं आदे सी नीचे से पूरा ट्रेक्टर एक्टाम ओरिजनल सिर्फ उपर से टच्छिंग का काम किया हुआ है उपर से सिर्फ टच्छिंग का काम किया हुआ है अब हम इसकी रेट की बात करें इसकी रेट रहना वाली है मत्र एक लाग पैतिस हजार रुपे का हम अपने किसान भाई को देदेंगे और एक पैतिस में भी जो गुंजाइस मान सम्मान होगा हजार दो हजार हमारे हैं ज्यादा लंबी चोड़ी गुंजाइस नहीं है कि रेट हैं हमारे हैं बहुत नाकी बरावार रहते लेकि उसमें भी जो गुंजाइस होगे मान सम्मान हजार रोजार होते हैं वहां अपने किसान भाई को कर दाएंग अब आजाता है मैसी 1035 टॉनर साइड गेर है सिफ्टिंग गेर वाला जी इंजन गेर का यह अच्छा है बेंटरी से एक्षाइल पूरा ट्रेक्टर बिल्कुल औरिजेलल है सिर्फ बर्गार्टर पेख्शन का काम किया हुआ मिचले इंजिन गेर से लिफ्ट से एक अगढम बहुत अच्छा है थेयर पिछले इसके हलके हैじ 1,60 इसमें इसम Exclusive यहां अगर बारई के चाँझ बारे गेर का अच्छा है और हम इसकी रेट की बात करें सोला मोडिल भी तो रेट रहना वाली है इसकी मात्र मात्र दो लाख रुपए का हम अपने किसान भाई को कर दाएंगे अब आ जाते हैं कि टीटा गड़ जो है इसका इंजन जो है कि लोसकर वाला इंजन और पिछला इससा ज सोचें कि टीट अगर यह कौन सा को टेक्टर बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे लेकिन किलोसकर का इंजन है पिछला इससा सौराज का समान अगर आपको फ्यूचर में अड़को कोई चीज चलेगी तो खराब भी होगी तो सामने वाला आदमी है किसान भाई यह लेक्श पिछला हिस्ता जो सौराज का तो सौराज के नाम सब कोई भी समन आप मार्केट से उपलत करा सकते हैं सिर्फ इसका जो लोग है ना सूपर डी आई उन्तालिस टीट अगर यही चैंजिंग है यानि कंपनी ना अपना लोगों चैंज कर रखा बाकि सारी चीज बिल्कुल से यानि सौराज वालों का 49 HP की गाड़ी है 2016 का मोडिल है इंजन गेर लिफ्ट का बहुत अच्छा है पूरे टेक्टर एक दम ओरीजनल है पूरा टेक्टर एक दम ओरीजनल कहीं भी कोई भी टेक्चिंग का काम किया हुआ नहीं है और रेट की हम इसकी बात करें तो रेट रह पिछले टार आप देख सकते करीब 40-30-40% है अगले टार थोड़ा हलक है थो अगले टार बदलवाना चाहों तो बदल वालो पिछले चाहों तो पिछले बदल वालो जो हमने आपको बताया पिसदों फांच मैंट पहले वह कंडिशन है कि फिसले टार जाते रहे कि 10,000 अग वाली चीज़ से कंप्लीट करा कर देंगा रेट की हम इसकी बात करें तो रेट रहना वाली है मातर एक लाग पच्छपन हजार रूपर का हम अपने कि अब एक एसी है तीन सो पचास 2016 मॉडिल पिछले टेर ओरिजिनल है इसमें लगबग 80% और अगले भी लगबग 80% है इंजन गेर लिफ्ट का बहुत अच्छा है टेक्टर इंजन गेर लिफ्ट का बहुत अच्छा टेक्टर है और बैटरी से यह भी सेलफ इस्टार्ट ही मिला հा पूरा टेक्टर बिलकुल उरिजनल है कहीं भी टटेचिक का काम किया हो नहीं सिर्फ मरगाटो के लावा मरगाट भर हल्गी विलगी टेचिक का काम किया हुआ दोजार सोलो मॉडिल 20 सेल पिस्टार्ट और रेट की बात करें तो इसकी रेट रहना वाली है मात्र मात्र एक लाग 80,000 रुपे का हम अपने किसान बाइब बाइब जाते हैं मात्र एक लाग 80,000 रुपे का अब आ जाते हैं यह मैसीद 248 पिचले टेर 40 पर सेंट अगले टेर बिलकुल हलके जी गोल है यह सब लोगा अगले टेर तो आपको पल्टि कराने ही मैसी के एक दफ़ एक पुछले टेर चल जाएंगे लगब वाग है 40 पर सेंट यह अगले टेर मेट एक त्भोर का दोहतार में नहीं बाती रह गया और ब 112 का मोडिल है है 212 का मोडिल है और रेट की बात क्रहें तो इसकी रेट रहना वालिये मात 1000 एक लाग 7500 को हम अपनी किसान भाइब को देंगे 170 मेर जो मान सम्वान होगा वह अपनी बहुँन गश्तर दक्रक्रक्त जारा मोडिल इंजन से गेर से लिफ्ट से एकदम ओके हैं देख सकते हैं और इसकी डेट की बात करें तर रेट रहना वाली है इसकी एग लाख पचास जार रुप यानि डेर लाख रुपय का हम आपको मैसी दस मैंतिज देता हैं अब आयाता है यह मैं सोना लिका डियाई अच्छाश परसेंट है अगले थोड़े से हलके हैं इंजन गेर का अच्छा है सिफ्टिंग गेर जीटर वाला इंजन है बैटरी से यह से इस्टाइटी मिलेगा जो चुटबुट का काम होगा सारी किससे कंप्लीट करा करा के देंगे इंजन से गेर से लिफ्ट से एकदम होके हैं और 2010 का मोडिल है नौए दस मोडिल है और इसकी रेट की बात करें तो इसकी रेट रहना वाली है मात्र एक लाग पचास हजार रुपए यह यह देड़ लाग रुपए का हम अपने किसान भाई को अब आ जाते हैं यह सोना लिक इंजन गेर लिफ्ट का यह भी अच्छा है बैटी से सेल्पी स्टाइट मिलेगा पूरा टैक्टर बिल्कुल ऑरिजिनल सो कंडिशन पर सा सिर्फ मरगाटर को हलकी हुल भी टचीन है और पिछले टैर इसमें हलकी हैं आप देख सकते हैं अगले टैर तो इसके अच्छे हैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सबस्क्राइब के इसमैं यह तो फिरुल्वाओ सिब्सक्राइब यानि 11000 रूपे में तेरे के टैर आपको रवल पिलाएंगे हम आपको करके देंगे 2015 का मोडिल है इंजन से गेर से लिफ्ट से एकदम होके है और रेट की हम इसकी बात करें तो रेट रहना वाली है मत एक लाग सत्तर हजार रूपर का हम अपने किसान बाई करें पंद्रा मोडिल पिछले टैर इसमें लगबख 40 परसेंट है पूरा टैक्टर हो और इंजन का गेर का लिफ्ट का एकदम अच्छा है बैटरी से भी सेल पिस्टाइटी मिलेगा जो चुटमुट का काम होगा सारी चीज से कंप्लिट कराके देंगे जो बारिंग सारी चीज और चुटमुट आरसर बारसल जो भी होगा सब कंप्लिट कराके हम आपको देंगे अब रेट की बात करें इसकी तो रेट इसकी रहना वाली है मात एक लाग पैंतालिस हजार रूपर का हम अपने किसान भाई को देंगे 2010 का मोडिल है एक एक इंडो फारब है इसका पीज़ा का इंडो रखते हैं दस पैंटीस वाला इसमाम है समस्वाले इंजन होता है पिछला इससा जो होता है सौराज वाले होता है लेकिन नाम इसका इंडो फारम बीस पैंतिस हैच्पेगा इंजन गेर का च्छा है रेट इसकी रहना वाली है मात एक लाग 20,000 हुआ सो मरगाटों पर तैर इसमें मेरे किसान भाई यह बिल्कुल हलके हैं चारों टैर आपको पल्टी कराने यानि पारह हजार रुपे का एक कभी कभी ऐसा होता जैसे हमारे किसान भाई आने के वाद मैं यह सोचना लगे पचास जार के टैरी पचास जार का इसाम मतलब हो चैसाल की गारंटी वारंटी दे रहे हम रवर्ट लाएगे टैरों की अब आप पुराना टैक्टर ले रहे हो यह कीमत एक लाग पैसाल चलाने के वाद में समझे लोग आपने पैसा वसूल कर लिया को कि आदमी वहां तो सोचता कि जहां 3-4 लाग रुपे टैक्टर पर हर् कीमत का है अब इस तरह की कीमत के अगर हलके भी है तो आदमी रवड़ पिलाएक चलाना चाहिए चला सकता है जरूर नहीं है कि और पचास हजार की जोड़ी डिलनी है अक्सर जो किसान भाई जो है नब्य परसेंट जो है वह खेती के परपस से लेते दस परसेंट यह से होत तो उसके नियत जाइसी बात है औरिजनली चाहिए लेकिन इन रेटों में और इस बजट में अगर टेर आपको मिलने हैं तो इसमें भी इन टेरों में भी आपको घाटा नहीं है तो एक लाग 45,000 रुपे का है 11 मोडिल है इंजन गेर का बहुत अच्छा है बैंटे से इंजन से लिफ्ट से एकदम होके है 2016 का मोडिल है अब हम इसकी रेट की बात करें तो रेट रहना वाली है इसकी मात्र एक लाग 65,000 रुपे का हम अपने किसान भाई को देदेंगे एक 65 में जो गुंजाई जो मान सम्मान होगा दो-चार हजार रुपे इसमें कम कर देंगे हम आपको ठीक है यह सक्ती मान पैर 30 से भी देख लो इंजन गेर का यह भी अच्छा है दस मोडिल है और इसको हम बहुत सश्ती रेटों में देदेंगे मात्र एक लाग 15 जार रुपे गा दस मोडिल मात्र एक लाग 15 जार रुपे कर ट्रॉली के मतलब का हो यह चलानी है यह फिर हलका फुलका काम करना यह जुताई भी खेती का खेती का काम भी करना तो वह चीज़ भी आपको करेगा को कि 35 से आच्छ पी का तीन सिलंडर वाला है अब आजाते हैं नीहोलेंड पिछले टैर लवक असी पैसे हैं अपोलो के अगले टैर 40 पर सेंट है इंजन गेर का अच्छा है सो मरघाट पिल्कुल ऑरिजिनल है सिर्फ जो है मरघाट पहल्की फुलकी उपर टचिंग है इंजन गेर लिफ्ट का बहुत अच्छा है और है दो हजार बार का मोडिल है और इसके बात करें तो रहना वाली मात्र 650,000 रूपय अंपनी अब आयाता है सोना ली का डि ऐ साथ सचालीश पिछले टैर बिल्कुल हलके हैं यह यह तेरह की टैर है अब हमारे किसान बहुत पर नहीं है ना थैसे खेती पर चलंगे और ना य वेती वेती के काम बिल्कुल नहीं करने के अगर हमारी किसान भाई मेरे हां से पल्टिक रहा होगे तो यह टेर तेरे के मात्र दस हजार रूपर हम पल्टिक रहा देंगे अगले टेर इसके ठीच है हजार तुजार यह गुंजाइस होगे तो वह भी चीज हम आपको करके देंगे अब ऐसी यह 35 है सब्सक्राइब में हैं इंजन गेर का अच्छा लेकि टेर इसके भी हलके हैं अब इसके टेर अगर आप पल्टिक रहा होगे तो चारो रवड पिलाएगे टेर हम आपको मात्र 12 हजार रुपे में पल्टी करा देंगे इसके सोना लिका के होगे टेरो से उतर रहा है वाकि इंजन गेर को बहुत अच्छा सो कंडिशन भी टेक्टर की ठीज़े हैं और चलने फिरने का भी अच्छा है लेकि टेरो पे सहारता हो रहा है तो हजार बारा का मोडिल है अब इस टेर इसके में ठीक हैं हलकी 40% टेर हैं इंजन से गेर से लिफ्ट से यह अच्छा है 2010 का मोडिल है 2010 मोडिल है इंजन गेर लिफ्ट एक्दम बढ़िया है पैटी से यह भी सेल्पिस्टार्टी मिला गा और टेरों का इसमें भी काम है अगर हमारे किसान भाई पल्टी करा तो और रेट की हम इसकी बात करें तो रेट रहना वाली है इसकी मात्र एक लाख पचास हजार रूपे का हम अपने किसान भाई की मात्र एक लाख पचास हजार रूपे अरे कि सौनाली का सास्सो इसानली का ब्याली से आरेक्स पैताली से गाड़ी होती है इंजन गियर लिफ्ट का यह भी अच्छा है पूरा ट्रेक्टर और ऑरिजिनल सो टंकी पर सब्सक्राइब अगर हमारे किसान भाई आना चाहें और ट्रेक्टर के इच्छुग हैं तो पीस तारिक से पहले पहले उनको टैरों का आफर मिल जाएगा बीस के बाद फिर वही तेरह हजार रूपे के पिछले टैर और दो हजार रूपे की जोड़ी हो जाएगी और इंजन गेर का बहुत अब इसकी रेट की बात करें तो रेट रहना वाली है इसकी एक लाख नब्य हजार रूपे का हम अपनी किसान भाई और एक सवराज यह आर्ट सो चौटिस इंजन गेर लिफ्ट का यह भी अच्छा है बैंटी से यह भी सेल पिस्टार्टी देंगे और चुटमुट का काम होगा और सारी चीज़ से कंप्लिट करा के देंगे 2008 मोडिल यह 834 2008 मोडिल इंजन गेर का अच्छा है बैटी से सेल पिस्टार्ट है रेट की हम इसकी बात करें तो इसकी रेट रहना वाली है मात्र एक लाख चालीस हजार रूपय का हम अपने किसान भाई को देता है मात्र एक लाख चालीस हजार रूपय का है कि एक सो ना लिकार एक्स ब्याली से इंजन गेर लिफ्ट का यह भी अच्छा है पैंट्री से यह सेल पिस्टार्ट है 2014 मोडिल और और इसकी रेट की बात करें तो इसकी ठेंट रहना वाली है मात्र एक लाग 80,000 रुपयर भा हम अपने किसान भाई को देता है मात्र एक लाख 80,000 रुपयर अब एकी सक्तिमान और जी 2 सिलंडर कर मेरे कोई किसान भाई आइसर एक सिलंडर की तलास कर रहे हूं और इच्छूक भी हो आइसर एक सिलंडर का ही काम करेगा जी इंजन गेर का अच्छा है बैंटी से सेल्प स्टार्ट है पुलको सूखा टेक्टर है कहीं से भी कोई भी लेकेजिंग नहीं है पूरा टेक्टर अरिजनल है 2015 का मोडिल है दो सुलंडर है कोई खेती का काम नियार्फूस का काम ट्रॉली का काम इट भट्टे का काम करना चाहें कोई इट भट्टे पर लगाना हो यह चोटी मूटी को खेती हो दस पांदर भीगा तो वह भी करेगा को कि इंजन गेर का बहुत सूपर है एक अच्छा रेट इसके रहना वाली है मात्र मात्र एक लाग बीस हजार रूपर का हम अपने किसान भाई को देंगे एक बीस में जो गुंजाई जो माल सम्मान होगा वह हम आपको कर देंगे एक लाग बीस हजार रूपर का अब एक सौना लीगा यह है कि दो अजाज से मोडिल इंजन गेर का यह भी अच्छा है बैटी से भी सेल पिस्टार्ट यह बाकि इसमें दोड़ा बत काम हो रहा जैसे अभी सालन से लगना बाकि रह गया है और यहां गद्दे वागी गद्दे वगरा होते हैं जैसे मरगाट अले वो इंगल पत्ती छत सब्सक्राइब देख सकते हैं यह चारो टैर बिल्कुल हलके हैं तो जैसे चला तो उसे किसान भाई लाव उठागा इसकी चारो टैर पल्टी करा सकते हैं तो दो हजार च्या का मोडिल अब इसकी रेट की बात करें तो रेट रहना वाली है मात्र एक लाग पच्चीस हजार रूपे का हम अपने किसान भाई को देंगे और बारह हजार रूपे के इसमें टैर पढ़ने के बाद ट्रेक्टर कितना हो गया एक लाग सैतिस हजार रू प्रगम मैं टैर हो गए बाकि अब जिस कंडिशन में है एक लाग पच्चीस हजार रूपे का हम आपको सैल्प स्टार्ट आपको हम देंगे